Hello everyone, welcome to Online Study Point. दोस्तों, आज है 26 दिसंबर और 26 दिसंबर से करंट अफेयर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में कवर करेंगे और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा और आप इस वीडियो की PDF टेलीग्राम से भी प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही स्पेशल वीडियोस के लिए Online Study Point 2.0 इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस यह कब मनाया गया, यानी कि नेशनल कंज्यूमर डे, तो यह भी हाल ही में मनाया गया है 24 दिसंबर को। अच्छा, एक और इससे मिलता जुलता नाम है वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस। तो यह कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है 15 मार्च को और राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस यह मनाया जाता है 24 दिसंबर को, इसलिए दोनों ही डेज में कंफ्यूज नहीं होना है। तो अब हम दिसंबर माह के कुछ अन्य इंपॉर्टेंट डेज को रिवाइज कर लेते हैं, जैसे कि 1 दिसंबर को सेलिब्रेट किया गया बीएसएफ डे। बीएसएफ ने अपना 55वां स्थापना दिवस मनाया था। वर्ल्ड एड्स डे और नागालैंड ने भी अपना स्थापना दिवस मनाया था 1 दिसंबर को। 2 दिसंबर को क्या सेलिब्रेट किया गया? नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे। 3 दिसंबर वर्ल्ड डिसेबिलिटीज़ डे। 4 दिसंबर इंडियन नेवी डे। 5 दिसंबर को सेलिब्रेट किया गया वर्ल्ड सॉइल डे और इंटरनेशनल वॉलंटियर डे। इसके बाद 7 दिसंबर और 7 दिसंबर को सेलिब्रेट किया गया आर्म्ड फोर्सेस फ्लैग डे। 9 दिसंबर को सेलिब्रेट किया गया वर्ल्ड एंटी करप्शन डे और करप्शन इंडेक्स में इंडिया की रैंकिंग है 78, टॉप पर है डेनमार्क। 10 दिसंबर को सेलिब्रेट किया गया ह्यूमन राइट्स डे और ह्यूमन राइट्स इंडेक्स में इंडिया की रैंकिंग है 129 और टॉप पर है नॉर्वे। 11 दिसंबर को सेलिब्रेट किया गया इंटरनेशनल माउंटेन्स डे। इसके बाद 14 दिसंबर को सेलिब्रेट किया गया national day for energy conservation. इसके बाद 16 दिसंबर को सेलिब्रेट किया गया विजय दिवस। 19 दिसंबर को सेलिब्रेट किया गया गोवा मुक्ति दिवस। इसके बाद 20 दिसंबर वर्ल्ड ह्यूमन सॉलिडेरिटी डे। इसके बाद आया 22 दिसंबर और 22 दिसंबर को क्या सेलिब्रेट किया गया है? नेशनल मैथमेटिक्स डे। इसके बाद मोस्ट इम्पॉर्टेंट डे है 23 दिसंबर को और 23 दिसंबर को सेलिब्रेट किया गया है नेशनल फार्मर्स डे। इसके बाद 24 दिसंबर को सेलिब्रेट किया गया राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस। तो ये सारे डेज आप याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय हरित वाहिनी का इको क्लब कार्यक्रम यह कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो यह आयोजित किया जाएगा गुजरात में। अच्छा, आप इस टर्म से क्या समझते हैं इको क्लब? तो यह नाम से ही स्पष्ट है, हरियाली को बढ़ावा देने के लिए, यानी कि एनवायरनमेंट से ही रिलेटेड है यह इको क्लब कार्यक्रम और इसी की शुरुआत हुई है गुजरात से। बात की जाए यदि गुजरात की तो राजधानी क्या है? गांधीनगर। और गांधीनगर किसका निर्वाचन क्षेत्र है? यह हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी का निर्वाचन क्षेत्र है। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? तो इनका नाम है विजय रूपानी। गवर्नर का नाम है आचार्य देवव्रत। और कुछ समय पहले ही गुजरात उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश भी बनाए गए हैं। इनका नाम क्या है? जस्टिस विक्रम नाथ। और गुजरात से रिलेटेड चार शहरों के नाम आप लोगों को याद रखने हैं जो कि चर्चे में रहे हैं। एक तो है गांधीनगर, और गांधीनगर क्यों चर्चे में रहा है? क्योंकि यहीं से भारत की पहली बैटरी चालित सिटी बस सेवा का शुभारंभ किया गया है। दूसरा है लोथल, और लोथल में भारत का पहला समुद्री संग्रहालय खोला जाएगा। फिर है भावनगर, भावनगर में भारत का पहला सीएनजी टर्मिनल स्थापित किया जाएगा। फिर है अहमदाबाद, जो अहमदाबाद है यहाँ पर विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनाया गया है जो कि 700 करोड़ की लागत से तैयार किया गया है। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने अंतरिक्ष बल की स्थापना की है? तो पिछले कुछ दिनों से मैं आप लोगों को बता भी रही थी, जो यूएसए है यह अंतरिक्ष बल स्थापित करने वाला विश्व का पहला देश बना है। अच्छा, अंतरिक्ष बल यानी कि स्पेस कमांड लॉन्च करने वाला, और इस स्पेस कमांड का नाम क्या है? तो इसका नाम है स्पेस कॉम, जो कि लॉन्च किया गया है यूएसए के द्वारा। अब बात की जाए यूएसए की, तो यहाँ के अभी तक जो प्रेसिडेंट थे नाम क्या है? डोनाल्ड ट्रंप। इन पर महाभियोग की प्रक्रिया चलाई जा रही थी, इसके बारे में मैंने आप लोगों को बताया भी था। यूएसए से रिलेटेड आप एक फैक्ट याद रखिएगा, भारत और यूएसए के बीच में तीन एक्सरसाइज होती है। एक है वज्र प्रहार, एक है कोप इंडिया और एक है युद्ध अभ्यास, जो कि भारत और यूएसए के बीच में आयोजित की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय कैबिनेट ने रोहतांग सुरंग का नाम किस पूर्व प्रधानमंत्री के नाम पर रखने की मंजूरी दी है? तो यह रखा जाएगा पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी जी के नाम पर। अच्छा, यह जो रोहतांग सुरंग है यह स्थित कहाँ पर है? तो आप लोग सभी जानते हैं रोहतांग दर्रे के बारे में मैंने आप लोग बताया है, और इसी रोहतांग दर्रे के नीचे स्थित है रोहतांग सुरंग। और यह भारत के किस राज्य में स्थित है? यह स्थित है हिमाचल प्रदेश में। और इसकी कुल लंबाई कितनी है? आठ दशमलव आठ किलोमीटर।
और यह लगभग 3000 फुट की ऊंचाई पर बनाया गया है। और यह जो सुरंग है, इस सुरंग के कारण मनाली जो कि हिमाचल प्रदेश में है और लद्दाख यानी कि मनाली और लद्दाख के बीच की जो दूरी है यह 46 किलोमीटर तक कम हो जाएगी। और यह दर्रा स्थित है हिमाचल प्रदेश में। तो हिमाचल प्रदेश के बारे में जान लेते हैं। यहाँ की कैपिटल क्या है? शिमला। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? जयराम ठाकुर। और कुछ समय पहले ही जो बंडारू दत्तात्रेय हैं यह बनाए गए हैं हिमाचल प्रदेश के नए गवर्नर। अभी मैंने कहा रोहतांग दर्रा जो कि हिमाचल प्रदेश में ही स्थित है, लेकिन इसके अलावा दो अन्य दर्रे हैं, एक है शिपकला, एक है बाड़ालाचा और तीसरा दर्रा है रोहतांग। और भारत में जितने भी दर्रे हैं जिन जिन राज्यों में हैं, इसके लिए मैंने ऑलरेडी ट्रिक बना रखी है। यदि आप लोगों ने उस ट्रिक वाली वीडियो को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी हुई है, आप जाकर अभी ही देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की कैबिनेट ने इलेक्ट्रिक वाहन नीति 2019 को मंजूरी दी है? तो सबसे ज़्यादा प्रदूषण कहाँ पर है? दिल्ली में। और दिल्ली कैबिनेट ने ही इलेक्ट्रिक वाहन नीति 2019 को मंजूरी दी है। और क्यों मंजूरी दी है? वायु प्रदूषण यानी कि एयर पॉल्यूशन से निपटने के लिए, क्योंकि आप सभी जानते हैं दिल्ली में वायु प्रदूषण की समस्या कितनी ज़्यादा बढ़ती जा रही है और इसीलिए अभी कुछ समय पहले दिल्ली एनसीआर में हेल्थ इमरजेंसी भी लागू की गई थी। और यह जो इलेक्ट्रिक वाहन नीति 2019 है, इससे जो दिल्ली सरकार है यह ई वाहनों को बढ़ावा देने के लिए सब्सिडी देगी और इससे प्रत्येक तीन किलोमीटर पर चार्जिंग पॉइंट बनाया जाएगा इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए, जिससे कि पॉल्यूशन कम हो सके। क्योंकि दिल्ली में सबसे ज़्यादा जो पॉल्यूशन होता है यह वाहनों के थ्री थ्रू ही होता है और यही इनिशिएटिव स्कीम है जो कि ला रही है दिल्ली सरकार। दिल्ली के मुख्यमंत्री कौन है? अरविंद केजरीवाल। और लेफ्टिनेंट गवर्नर का नाम क्या है? अनिल बैजल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैज्ञानिक लेख प्रकाशित करने के मामले में भारत का कौन सा स्थान है? तो देखिए, यह एक तरह का रैंकिंग वाला क्वेश्चन आ गया और मैंने आप लोगों को हमेशा ही कहा है रैंकिंग वाले क्वेश्चन में इंडिया की रैंकिंग इंपॉर्टेंट है और जिस कंट्री ने टॉप किया है ये इंपॉर्टेंट है। तो लेख प्रकाशित यानी कि वैज्ञानिक लेख प्रकाशित करने के मामले में इंडिया है तीसरे स्थान पर, पहले स्थान पर है चाइना, दूसरे स्थान पर है अमेरिका। अभी मैंने कहा चाइना है पहले स्थान पर, तो ध्यान दीजिएगा अभी कुछ समय पहले एक और इंडेक्स जारी हुआ था जिसमें चाइना पहले स्थान पर था, ग्लोबल डिप्लोमेसी इंडेक्स यानी कि वैश्विक कूटनीतिक सूचकांक, इसमें चाइना ने टॉप किया था और भारत की रैंकिंग थी बारहवीं। तो ये भी आप याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु प्रदूषण से निपटने के लिए किस रेलवे स्टेशन पर ऑक्सीजन पार्लर खोला जाएगा? तो यह खोला जाएगा नासिक रेलवे स्टेशन पर। और बढ़ती वायु प्रदूषण की समस्या से निपटने के लिए यह एक अनोखी पहल है। और यह जो ऑक्सीजन पार्लर है, इसका मॉडल नासा की सिफारिश पर आधारित है। नासा जो कि अमेरिका की स्पेस एजेंसी है, और इस पार्लर में लगभग 1500 पौधे लगाए गए हैं और इसलिए ये रेलवे स्टेशन में जो एयर पॉल्यूशन की समस्या है इसको कम करने में हेल्प करेगी। तो ये आप याद रखिएगा, हम बात कर रहे हैं नासिक की। नासिक किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो यह बसा हुआ है गोदावरी नदी के किनारे, क्योंकि जो गोदावरी नदी का उद्गम है यह नासिक के पास त्रयंबक गांव की पहाड़ी से ही है। तो ये भी आप याद रखिएगा। यदि हम अदर रेलवे स्टेशन को डिस्कस करें तो करंट से रिलेटेड है विशाखापट्टनम रेलवे स्टेशन, क्योंकि विशाखापट्टनम रेलवे स्टेशन में ही भारत का पहला फन जोन स्थापित किया गया है और लखनऊ रेलवे स्टेशन से ही भारत का पहला हेल्थ एटीएम भी लॉन्च किया गया है। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की सरकार ने असमिया को राजकीय भाषा घोषित करने की मंजूरी दी है? और यह मंजूरी दी गई है असम गवर्नमेंट के द्वारा। बात की जाए यदि असम की तो यहाँ की राजधानी क्या है? दिसपुर। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? सर्वानंद सोनोवाल। गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी। असम में एक शहर है जिसका नाम है गुवाहाटी, और गुवाहाटी में ही खेलो इंडिया यूथ गेम्स के तीसरे संस्करण का लोगो लॉन्च किया गया है। लोगो लॉन्च किसने किया था? मुख्यमंत्री सर्वानंद सोनोवाल ने। अच्छा, यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो हाल ही में जो असम है यह एनआरसी लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। साथ ही जब जीएसटी लागू हुआ था तो जीएसटी और एनआरसी ये दोनों ही लागू करने वाला भारत का पहला राज्य है असम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अफगानिस्तान में राष्ट्रपति चुनाव जीता है? और यह जीत लिया है अशरफ गनी ने। बात की जाए यदि अफगानिस्तान की तो यहाँ की राजधानी क्या है? काबुल। आप सभी जानते हैं कि अभी हाल ही में जो अभिनेता थे कादर खान, इनका निधन हुआ है। एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, कादर खान यह किस कंट्री से रिलेटेड थे? तो यह बिलोंग करते थे काबुल से ही। और यहाँ की करेंसी क्या है? अफगान अफगानी। और प्रेसिडेंट का चुनाव जीत लिया है अशरफ गनी ने। बात की जाए यदि अफगानिस्तान की तो यहाँ के एक क्रिकेटर हैं, इनका नाम क्या है? राशिद खान। और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो जो अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड है इसने राशिद खान को क्रिकेट के तीनों प्रारूपों का अध्यक्ष यानी कि कैप्टन चुना था। तो ये भी आप याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के प्रसिद्ध पुरातत्वविद, इनका नाम क्या है? नागा स्वामी। तो इन्हें किस देश में सम्मानित किया गया है? इन्हें सम्मानित किया गया है बांग्लादेश में। अभी कुछ समय पहले ही बांग्लादेश के ढाका में सिल्वर जुबली इंटरनेशनल फेस्टिवल का आयोजन किया गया था और इसी में सम्मानित किए गए हैं नागा स्वामी, जो कि क्या है, एक पुरातत्वविद जो नागा स्वामी हैं। इन्हें 2018 में पद्म भूषण से भी सम्मानित किया जा चुका है। पद्म भूषण जो कि भारत का तीसरा हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है। हम बात कर रहे हैं बांग्लादेश की। कैपिटल क्या है? ढाका। ढाका में ही हेडक्वार्टर स्थित है बिम्स्टेक का। यहाँ की प्राइम मिनिस्टर कौन है? क्योंकि चर्चे में रहती है। प्राइम मिनिस्टर का नाम है शेख हसीना। और जो शेख हसीना है, इन्हें कुछ समय पहले ही अब्दुल कलाम अंतर्राष्ट्रीय स्मृति अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। बांग्लादेश का एक स्कूल प्रोडक्ट है, सॉरी प्रोजेक्ट है, फ्लोटिंग स्कूल प्रोजेक्ट, जिसे कुछ समय पहले ही आगा खां आर्किटेक्चर अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। भारत और बांग्लादेश के बीच एक एक्सरसाइज होती है। इस एक्सरसाइज का नाम क्या है? संप्रति, जो कि कहाँ आयोजित की गई थी? बांग्लादेश के थंगेल में। तो ये भी आप याद रखिएगा। कल मैंने आप लोगों से पूछा था, हाल ही में I T F 2019 world champion का खिताब किसने जीता? तो महिलाओं में यह जीता है एशले बार्टी ने, जो कि बिलोंग करती हैं ऑस्ट्रेलिया से, और पुरुषों में यह जीता है राफेल नडाल ने, जो कि बिलोंग करते हैं स्पेन से। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में विदेश सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? यह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना है। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आप लोग पसंद आया है। पसंद आया है तो अपने स्टडी रिलेटेड रूप में शेयर जरूर करिएगा और Online Study Point को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.